केंद्र सरकार द्वारा चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल के न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद की घोषणा किए जाने का सोयाबीन के बाजार पर कोई पॉजिटिव असर पड़ने के संकेत नहीं मिल रहे हैं और अक्टूबर के 24 से 30 वाले सप्ताह के दौरान इसके प्लांट डिलीवरी मूल्य में 200 रुपये प्रति क्विंटल तक की गिरावट दर्ज की गई है। मध्य प्रदेश में इसका भाव 4500 से 4600 रुपये प्रति क्विंटल रह गए, जबकि महाराष्ट्र बटा राजस्थान महाराष्ट्र और राजस्थान में भी कीमत इसके आसपास ही रह। दरअसल सभी प्रमुख उत्पादक राज्यों की महत्वपूर्ण मंडियों में सोयाबीन की भारी आवक होने लगी है, इसलिए क्रशिंग प्रोसेसिंग इकाइयों को इसकी खरीद में जल्दबाजी दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती है। किसानों को रबी फसलों की बिजाई के लिए पैसों की जरूरत है, जबकि सरकार केवल आश्वासन देकर शांत पड़ गई है, इसलिए उसे कम दाम पर अपना उत्पाद बेचने के लिए विवश होना पड़ रहा है। वही माना यह जा रहा है कि सरकारी खरीद के सहारे बाजार कुछ मजबूत हो सकता है। दूसरी और हैरानी की बात यह है कि सोयाबीन का दाम कमजोर पड़ने के बावजूद सोया रिफाइंड तेल का भाव बीते हफ्ते के दौरान तेज हो गए। विदेशों से सोया तेल का आयात महंगा बैठ रहा है, जिससे घरेलू बाजार भाव ऊंचा हो गया है। इसके चलते स्वदेशी सोयाबीन से निर्मित रिफाइंड तेल में भी तेजी का माहौल बना हुआ। सोयाबीन की आवक बढ़ते हुए आठ लाख पचहत्तर हजार बोरी तक पहुंच गई है, जबकि मिलों में इसकी ज्यादा मांग नहीं है। घरेलू एवं निर्यात मांग कमजोर रहने से सोया डीओसी की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई। माना जा रहा है कि नीचे मूल्य पर आगामी समय में इसका अच्छा कारोबार हो सकता है। Bureau report, market times TV.